Hey guys, once again welcome back to my channel. मैं हूं अंजना और आज की जो वीडियो है वो है मस्ट हैव summer pants. मेरे पास जितने भी summer pants हैं मैंने उसमें से कुछ पैंट्स मैंने आपके साथ शेयर करने के लिए निकाला है, क्योंकि मैं अगर आपके साथ अपनी पूरी कलेक्शन दिखाना शुरू करूँगी तो बहुत लंबी हो जाएगी ये वीडियो। ज़्यादातर इसमें ऐसे है जो कि आप इंडियन और वेस्टर्न दोनों तरह से वेयर कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ पैंट्स के कलेक्शंस। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ अपनी ये वाइट क्लॉथ्स। ये बहुत ही अच्छी सी फैब्रिक है, कॉटन की, बहुत प्यारी सी है, सॉफ्ट कॉटन है। इसमें थोड़ा सा सेल्फ चेक्स भी है जो कि बहुत बारीक है, नज़र कम आ रहा है, आ, शायद ये कैमरा में कैप्चर नहीं कर रहा हो, बट बिल्कुल लाइट सा सेल्फ इसमें डिज़ाइन है। ये कुलट्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये जो होती है ये आपके एंकल तक नहीं होती है, एंकल से ऊपर होती है और कुछ ये काफ तक आती है, ऐसी होती है। तो ये बहुत ही स्मार्ट लुक आता है और सबसे अच्छी बात है इसकी फैब्रिक इतनी अच्छी है, बहुत ही सॉफ्ट कॉटन है ये। ये लुक वाइज दोनों तरफ से इस तरह की है। यहाँ पे इलास्टिक के साथ साथ आपकी ये डोरी भी दे रखी है, आप चाहो तो एडजस्ट कर सकते हो, बोथ साइड इलास्टिक है। ये बेल्ट वाली नहीं है, बेल्ट वाली भी ये आती है और अच्छी इसकी फ्लेयर भी अच्छी है, मतलब बहुत कम वाली नहीं है। इसकी जो लेंथ होती है ये एंकल से ऊपर होती है और कुछ में ये काफ लेंथ तक भी आती है। तो बहुत ही स्मार्ट लगता है अगर आप इसे स्ट्रेट कुर्ते के साथ वेयर करो, या फिर आप इसे सिर्फ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडियन वेयर के साथ ही वेयर कर सकते हो, स्ट्रेट कुर्ते के साथ साथ आप इसे किसी शॉर्ट कुर्ती के साथ भी वेयर कर सकते हो। इवन आप टी शर्ट के साथ वेयर करने में कंफर्टेबल हो तो आप वैसे भी वेयर कर सकते हो। घर में तो मैं वैसे ही वेयर करती हूँ और सबसे अच्छी बात है बहुत ही कंफर्टेबल है। तो, तो इस तरह की जो क्लोथ्स है अपने वार्डरोब में एक ज़रूर रखें। और सेकंड जो है गाइज वो है ये मेरी डेनिम प्लाजो पैंट। ये काइंड ऑफ प्लाजो ही है, डेनिम की है लेकिन प्लाजो है। इसका जो स्टाइल है वो प्लाजो के स्टाइल का ही है और ये इतना स्मार्ट लगता है, बहुत ही स्मार्ट लगता है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ वेयर कर सकते हो, इसे स्ट्रेट कुर्ते के साथ कर सकते हो, शॉर्ट कुर्ती के साथ कर सकते हो, टी शर्ट के साथ वेयर कर सकते हो, किसी भी फॉर्म में आप इसे वेयर करोगे बहुत ही स्मार्ट लगेगा। और सबसे अच्छी बात है इसकी फैब्रिक वो डेनिम वाली मोटी वाली नहीं है, ये फैब्रिक है वो थोड़ी स्ट्रेचेबल है, तो आपको वेयर करने में अनकंफर्टेबल नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा टाइट आपने वेयर कर रखा। थाइस पे मेरे तो लूज़ ही आता है। एंड ऊपर से ये पैंट के स्टाइल की ही है, आप देख सकते हैं।
नीचे आकर ये फ्लेरी हो गया है। ये है यहाँ इसकी बेल्ट। बेल्ट के साथ में टाई करने के लिए लेस दे रखा है, अगर आप चाहो तो आप एडजस्ट कर सकते हो। बोथ साइड में आपके ये इलास्टिक ही है और ये समर के लिए बहुत कंफर्टेबल होता है। तो इस तरह की जो पैंट्स वगैरह अगर आपको मिले तो ज़रूर आप इसे ये करो, बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं मिलती इस तरह की चीज़ें, लेकिन आजकल तो ऑनलाइन हर चीज़ अवेलेबल है। तो ये मेरी परचेज़ थोड़ी पहले की है, लिंक मिलेगा तो मैं दे दूँगी आपको। लिए समर के लिए परफेक्ट है, आप प्लाजो भी पहन रहे हो और जीन्स की भी जो फील है उसे आप ले रहे हो, और क्या चाहिए आपको। सो कुल मिला के काफ़ी stylish था ये पैंट है। एंड ये रहा मेरा चिकड़ पैंट। ये वाली पैंट आपको याद होगी, ये मैंने एक वीडियो में वेयर किया था। ये वाला आजकल मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है क्योंकि इसकी जो फैब्रिक है ना गाइज, इतनी ऑसम फैब्रिक है। प्योर कॉटन होने के साथ साथ श्रिंक नहीं हुई। आप होल डे इसे वेयर करके रहो, कहीं से भी आपको इरिटेट नहीं करता है। इसका जो पैटर्न है वो ये है, सामने से बेल्ट है तो आप टक इन करके भी वेयर कर सकते हो। और साथ में इसमें दोनों तरफ में पॉकेट भी दे रखा है, देख सकते हैं। बैक साइड में इलास्टिक। और ये है हमारे पैंट की पूरी लुक। हाँ, ये बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं है और टाइट भी नहीं है, बट ये है कि स्ट्रेट पैंट है, stylish है, काफ़ी अच्छा है। इसे आप कुर्ते के साथ वेयर कर सकते हो। मैं अपने वाइट हाई लो कुर्ते के साथ इसे वेयर करती हूँ और कभी-कभी मैं शॉर्ट कुर्ते के साथ भी वेयर कर लेती हूँ। तो आप जैस जिस तरह से चाहें इसे वेयर कर सकते हो, चाहे आप कुर्ते के साथ वेयर करो या टी शर्ट के साथ वेयर करो, और आप इसे घर में और बाहर दोनों तरह ईजिली कैरी कर सकते हो। एंड जो नेक्स्ट है गाइज वो है मेरी ये कराची पैंट, जो कि मेरी बहुत ही फेवरेट है। आ, मैंने इसके पहले, बहुत पहले मैंने एक वीडियो किया था, उसमें मैंने प्लाजो कलेक्शंस दिखाए थे। मैंने उसमें भी आपको एक कराची पैंट दिखाया था। तो एक मेरे पास बेज थी और ये मैंने ब्लैक लिया है। ये मुझे बहुत पसंद है, इसे मैं बहुत वे में वेयर करती हूँ, मुझे इतना अच्छा लगता है, कुछ कहना नहीं है। इसके आप देख रहे हैं, इसके जो फैब्रिक है अंदर प्योर कॉटन लगी हुई है, इसके अंदर लाइनिंग, तो गर्मी का कोई सवाल नहीं है। एंड ऊपर में जो है ये करा, ये जो कटवर्क वाले होते हैं ना फैब्रिक, वो है। इसे कराची पैंट ही कहते हैं, मुझे ये पता, मैंने जहाँ भी देखा है ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन हर जगह इसे कराची पैंट ही बोलते हैं। तो आ, मुझे ये बहुत पसंद आया है। ओवरऑल इसमें दोनों तरफ से इलास्टिक दे रखा है और स्टाइल के नाम पे ये यहाँ पर बटन लगे हुए हैं, ये दोनों तरफ ना ये यहाँ पे बटन लगे हुए, ये इसकी ब्यूटी बढ़ाती है, बहुत अच्छा लगता है। और सबसे अच्छी बात है ये एंकल के ऊपर तक है, तो देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। ये थोड़ा सा ऐसा है जिसे आप घर में नहीं वेयर कर सकते, बट बाहर में आराम से आप वेयर कर सकते हो और थोड़े से stylish लुक आता है। समर में अगर आप जीन्स को डिच करना चाहते हो तो आप इस तरह के पैंट्स को अपने वार्डरोब में ज़रूर रखें।
एंड जो है एक मेरी ये वाइट चिकनकारी प्लाजो, ये तो मस्ट हैव है गाइज, हर किसी के वार्डरोब में ये वाली होनी चाहिए। और ये जो चिकनकारी पैटर्न है ये इतना एलिगेंट पैटर्न होता है, आप किसी भी तरह की ड्रेस को वेयर करो, किसी भी तरह की कुर्ती को वेयर करो, चाहे आप प्रिंटेड वेयर करते हो, लाइट कलर, डार्क कलर, किसी भी तरह के आप वेयर करते हो, वो उसकी शोभा बढ़ाती है। तो इस तरह की एक ज़रूर प्लाजो पैंट अपने पास रखें। ये आ, मैं सबसे ज़्यादा वेयर करती हूँ अपने प्लाजो, जितनी भी प्लाजो है उसमें सबसे ज़्यादा मैं इस वाले प्लाजो को ही वेयर करना पसंद करती हूँ। एंड एंड जो लास्ट है गाइज वो है मेरी ये प्लाजो स्कर्ट। आ, मैं ये नहीं कहूँगी ये मस्ट हैव है, ये मस्ट हैव स्कर्ट तो नहीं है। एक ऐसा रखना चाहिए, थोड़े stylish सा है, जब आप थोड़े से पार्टी में किटी में जा रहे हो तो इस तरह के वेयर करोगे तो थोड़ा डिफरेंट लुक आएगा। तो वेयर करने के बाद ये भी काफ़ी अच्छा लगता है, नो डाउट इसकी फैब्रिक rayon है तो कंफर्टेबल है। इसकी जो फुल पैटर्न है मैं आपको दिखा देती हूँ। सामने से ये बेल्ट है, अभी मैंने ट्राई ऑन दिया था तो इस वजह से मैंने वेयर किया था और वेयर करने की वजह से इसकी बेल्ट थोड़ी सी वो हो गई, अगेन प्रेस करना अपने वश की बात नहीं थी। सो, ये इसकी जो है ये है फ्रंट में बेल्ट है एंड बैक साइड में इलास्टिक है। इसके साथ में जो है ये इस तरह की फ्रिल आ रही है और ये आपके वेस्ट पे इस तरह से नॉट बनती है। कुल मिलाकर ये देखने में बहुत अच्छा लगता है, वेयर करने के बाद काफ़ी अच्छा लगता है। और ये ऐसी लुक आती है, ये वाली जो है ये सामने फ्रिल होती है और इसके दोनों इन साइड इधर जो है ये आपके इसके लेग्स बने हुए हैं, तो आपको अंदर से प्लाजो है ये और ऊपर से आपको ये स्कर्ट की तरह लुक दे रहा है। बट कुल मिला के ये अच्छी सी है, काफ़ी stylish सी ये प्रोडक्ट है और वेयर करने के बाद कंफर्टेबल है और rayon है तो अच्छी होगी ही। इस तरह की पैंट्स भी आपको अपने वार्डरोब में ज़रूर रखने चाहिए, थोड़े stylish सा है। तो गाइस ये थी मेरी must have pants collections. Hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और साथ ही साथ bell icon को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।